अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम नदीम भाटी है, मैं राजस्थान के मुकुंदगढ़ से हूँ। शेख, मेरा सवाल ये है आपसे, मेरे एक जानने वाले हैं, तो उन्होंने किसी को उधार पैसे दे रखे हैं, पिछले छः सात महीनों से मतलब उसने दिए नहीं है, तो वो ये पूछना चाहता है कि क्या उसकी भी उसकी भी ज़कात निकलेगी, जबकि अभी आने का उसका कोई वो नहीं है, फिक्स नहीं है कि कब तक पैसे आएंगे, क्या उसकी भी ज़कात निकलेगी?
नाज़रीन, ये हमारे नदीम भाई हैं जो सवाल ये कर रहे हैं कि इनके किसी साथी ने सवाल किया है कि उन्होंने किसी को कर्ज़ की शक्ल में पैसे दे रखे हैं और वापस होने की कोई उम्मीद नहीं कि कब देंगे कब नहीं देंगे, तो पूछना ये चाहते हैं कि उनकी ज़कात का क्या मसला है, उन पैसों की ज़कात देनी होगी या नहीं। तो कर्ज़ के बारे में कुछ उसूली बातें मैं आपके सामने रखता हूँ, उस रोशनी में आप ये फ़ैसला कर सकते हैं कि जो पैसे आपने किसी को बतौर कर्ज़ दिए हैं उनकी ज़कात देनी है या नहीं देनी। देखिए, जो पैसे आपने किसी को कर्ज़ दिए हैं उस कर्ज़ की दो शक्लें हो सकती हैं, दो किस्में हो सकती हैं, यानी जिसने कर्ज़ लिया है उसकी दो हालत हो सकती है। पहली हालत ये कि वो बंदा ऐसा है जिसको आपने पैसा दिया, ऐसा है कि बहुत ही अमानतदार है, सच्चा है और जब आप उससे तलब करें आपको वापस कर सकता है। तो अगर इस शक्ल का कर्ज़ हो कि आपने जिसे दिया है वो जब आप चाहें आपको मिल जाएगा, तो ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आपने सेविंग के तौर पर कहीं पे पैसा रख दिया है, जब चाहें आप निकाल लें। तो ऐसे आपने किसी को कर्ज़ दिया है कि अपना काम चलाए और जब आपको ज़रूरत पड़ेगी वो आपको दे देगा। तो अगर इस शक्ल में आपका पैसा बतौर कर्ज़ किसी के पास है कि आपको पूरी उम्मीद है कि जब आप तलब करेंगे वो पैसा आपके हाथ में आ जाएगा, तो इस शक्ल में आपको कर्ज़ वाले पैसे की ज़कात देनी है। अगर वो दो तीन साल तक किसी के पास पड़ा रहता है लेकिन आपको उम्मीद है कि जब आप तलब करेंगे आपके पास आ जाएगा, तो आप उसे बिल्कुल यूँ समझिए कि आपने उसे सेव करके रखा है, वो आपके सेविंग अकाउंट में है, जब चाहें आप उसको ले सकते हैं। तो ऐसी सूरत में आपको उसकी ज़कात देनी होगी। एक साल के लिए है तो एक साल की ज़कात देनी होगी, एक से ज़्यादा सालों के लिए है तो हर साल आपको उसकी ज़कात देनी होगी। ये पहली शक्ल हुई कि आपका पैसा ऐसे आदमी के पास है जिसके पास से आप तक कभी भी आ सकता है, जब आप चाहें आपको पैसा मिल सकता है। ये पहली हालत। दूसरी हालत ये कि आपका पैसा एक ऐसे शख्स के पास है, आपने ऐसे शख्स को कर्ज़ दे दिया है कि जिससे वापस मिलने की कोई उम्मीद नहीं है कि आपको कब मिलेगा, इस साल मिलेगा, अगले साल मिलेगा, कब मिलेगा, कोई भरोसा नहीं है। वो आदमी कोई डेट नहीं दे पा रहा है और ना इस कंडीशन में है वो कि उसको देखकर आप ये अंदाज़ा लगा लें कि वो कब आपकी रकम वापस कर सकता है। तो अगर ये सूरत हाल है तो फिर आपके लिए उस पैसे पे ज़कात नहीं है। कब है? जब वो पैसा आपको वापस कर दे उस वक्त आपको ज़कात देनी होगी। यहाँ उलमा का थोड़ा सा इख्तलाफ है कि जब वो पैसा आपके पास वापस आ रहा है तो अगर एक साल के बाद आ रहा है तो उसी एक साल की ज़कात देनी होगी, और अगर एक से ज़्यादा सालों के बाद आ रहा है, चार पाँच साल के बाद आपके पास आ रहा है, तो क्या चार पाँच साल की ज़कात देनी होगी या सिर्फ एक साल की ज़कात देनी होगी? इस बारे में उलमा का इख्तलाफ है। लेकिन इसमें सही और अक़रब इला सवाब बात यह है कि एक साल की ज़कात उसको देना है, क्योंकि वो उसके अपने हाथ में नहीं है, उसका कोई भरोसा नहीं था, वो उसकी उम्मीद बिल्कुल खो चुका था। अब जब उसके हाथ में आया है तो समझिए कि अब उसकी रकम में एक इजाफ़ा हुआ है, इसलिए एक साल की वो ज़कात निकालेगा, उससे ज़्यादा उसको निकालने की ज़रूरत नहीं है। ये और बात है कि कुछ उलमा ने यह भी कहा है कि अगर चार पाँच साल के बाद भी वो पैसा मिलेगा तो जितने सालों तक उसका पैसा उससे दूर रहा है उतने सालों के हिसाब से ज़कात देगा। तो अगर किसी को देना है तो दे दे, कोई मसला नहीं है, जितना अल्लाह के राह में दे उतना ही बेहतर है। लेकिन अक़रब इला सवाब बात मालूम ये होती है कि अगर कई सालों तक किसी के पास रकम है तो सिर्फ एक साल की ज़कात दे दे, इंशाअल्लाह ये काफ़ी होगा। लेकिन अगर कोई एहतियात का रास्ता अपनाते हुए हर साल की ज़कात निकालना चाहे तो निकाल दे, अच्छी बात है, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।